साथ कूट प्रेत या पेट की कथा राजगेय वैनुबन के अंदर है जो सठी कूट है या साथ कूट नाम का एक बहुती उम्दा किस्ब का कलाकार था कलाकारी क्या करता था पत्थरवास था यानि पत्थर को बच्पन से प्रेक्टिस करते करते इतना शांदार उसकी प्रेक्टिस हो गई कि जहां निसाना चाहे और जित्ताकर से चाहे माता था और उसका निसाना बहुत अचूग था बड़े ही कमाल का पत्थरवास था मगर वो जो पत्थरवाज था मूड था मूड का मतलब है कि उसमें समझ नहीं थी अच्छे काम नहीं करता था खराब करता था उसे लोग बार बार समझाते थे उसके माता पिता उसके भाई जो भी भिकूगन है जो भी कुछ हैं समझाते थे कि ये जो कला है अच्छी है मगर इसका सही इस्तमाल होना चाहिए कभी किसी पक्षी को मत मानना कभी किसी जानवर को मत मानना कभी किसी मनुस्य को मत मानना और आप इसकी कला का इस्तमाल जैसे उपराम तोड़ने के लिए या कोई फल तोड़ने के लिए या कहीं कोई चीज ऐसी है जिसको लाप राप होता उसके लिए करें मगा जो 60 कूट था या जो 60 कूट था वो मूर था, बाल था, पेथ था उसने क्या किया एक दिन एक भिक्यू को जाते हुए भिक्यू पे निसाना लगाया और सर्प निसाना मारा, पत्थर इतने जोर का लगा कि भिक्यू बड़ी मुश्किल से अपने बिहार तक आपाए और बिहार आते आते मर गए, भिक्यू के उपासक जो लोग थे वहाँ और जो लोग थे मनुस्य थे उनको जब यह पता चला, कि यह जो साठी कूट है, इसने पत्थर मार के भिक्यू को घाल के आय मार दिया है तो वो गुस्से में आ गए और उन्होंने उसको पिटाई वगरा कर दी उसकी पिटाई होने के बाद उसको उस समुदाय से बाहर निकाला दे दिया और वो पेत की जिंदगी में पेत बना गोंता रहा और पेत की जिंदगी उसने पुरी जिंदगी काटी जंगलों में जानवरों जैसी अब यह चर्चा भिक्को संग में चली और भगवान ने यह गाथा कही गाथा आज के समय में बहुत ज़्यादा उपयोगी है ध्यान से सुनिए यावदेव अनत्थाय येई अंग बालस से जायती हंती बालस से सुकंग संग मुद्ध मस विपातयं यावदेव अनत्थाय यावदेव अनत्थाय का मतलब है कि जीवन भर कोई अगर ग्यान की बात कोई अच्छा व्यक्ति है जीवन भर अगर वो ग्यान को सीखे या जाने जीवन भर का जो ग्यान है वो उसका अनर्थ करेगा अनर्थ का मतलब है नुपसान ही करेगा किसका यत्तंग बालस से जायत यत्तंग माने है जो ग्यानी है बालत से माने मूर्ख के लिए और जायती माने उत्पन होता है यानि जीवन भर का जो ग्यान है किसी मूर्ख ग्यानी के लिए वो अनर्थी पैदा करेगा नुपसान ही पैदा करेगा, हमेंसा कुछ न कुछ न कुछ न कुछ न कुछ पंगाई खडा करता रहेगा, लफडाई करता रहेगा, जगडाई करता रहेगा, कहीं न कहीं कोई न कोई कौरली करता रहेगा जो मूर्खे पर ग्यानी है जीवन भर का ग्यान है उसका उत्पन करेगा हंती बालत से सुकंग संग हंती माने मार देगा मारता है बालत से माने बालक का या बालक के लिए सुकंग माने होता है जैसे सुक माने जो होता है वो सफेद होता है सुक्वाने सफेद का मतलब है जो उसके सफेद काम है यानि जो उसका सफेद पक्ष है उसको वो मार देगा यानि जीवन भर में जो उसने अच्छे काम किये है उनको वो मार देगा, खतम कर देगा मुद्मस्य विपाता है मुद्मस्य का मतलब है जो मुद मत्थ बोलते हैं इसको यानि के मुख और मत्थ वो नीचे आ जाएगा मत्से माने जो होता है वो आता है नीचे आना और विपात येंग का मतलब होता है पात होना उसका पतर होना यानि के जो सफेद पक्ष है जिसका सुकंग, संग यानि सुकंग माने हो गया सफेद को और संग माने निज़ को यानि उसका जो निज़ का खुद का जो महनत का किया हुआ सफेद काम है वो भी सारा का सारा मारा जाएगा, खतन हो जाएगा और उसका मत्था और उसका जो मुँ है वो उसको नीचे आजाएगा, कर देगा और उसका पतन हो जाएगा इसको अगर इस पश्च सब्दों में समझे है तो यह स्पिकार है कि कोई व्यक्ति अगर मुर्ख है तो उसका जो जीवन भर जो उसने ग्यान प्राप किया है वो हमेसा उसे व्यक्ति में डालता रहेगा कटनाई में डालता रहेगा नुकसान में डालता रहेगा और जो जीवन भर उसने कोई अच्छा काम किया भी है वो सारा काम खराब हो जाएगा और वो उसका सर नीच रहेगा उसके हमेसा लोग बेचती करेंगे, निंदा करेंगे इसके अगर आप उधारन देखेंगे जीवन में तो आपको इसके हजारों उधारन मिल जाएंगे जैसे कोई बम बनाने वाला है परमाणू बम बनाने वाला है और उसने बंबनाया या किछी तरह का बंबनाया तो उसका जीवनमर का ग्यान है मगर मूर ग्यान है अनर्थ करने वाला ग्यान है वो जहां भी बंबो को छोड़ेगा वहाँ लाखो लोग, हजार लोग मरेंगे और अनन्थ उसको यही कहेंगे कि इसने बहुत बुरा काम गिया और उसके सर को उसकी जट को हमेशा नीचे करके देखेंगे कोई उसको इजट नहीं देगा इसी प्रिकार जैसे आपने देखा होगा कि जर्मन के अंदर एडॉप्ट हिटलर है हिटलर ने बहुत ज़ादा एक उसके अंदर सकती थी कि वो और्गनाइज कर सकता था लोगों को लोगों को एकटा कर सकता था लोगों को बड़ा अच्छा भाशर देता था उनके तल्यान की बातें बताता था मगर उसके मन में कुछ और था वो लोगों को कहता था कि मैं तुम्हें सुखी कर दूँगा जर्मन बहुत बढ़िया हो जाएगा इस तरह से हो जाएगा पूरी किताब है इसकी आप उसे देखेंगे पढ़ेंगे समझेंगे और वो लोगों को आखशित करके लोगों ने उस पर यकिन किया भरुसा किया, मगर उसका जो जीवन भर का ग्यान था अरंत वो पहुँचा कहाँ देश उसने पूरा भरवाद कर दिया अंत मैं अपनी गर्फेंड के साथ मैं सुसाइड कर लिया उसने गोली माली और आज तक भी हिटलर को सब गाली ही देते हैं हिटलर के देश के खुद के लोग भी पूरी दुनिया में शरमशार और शरमिन्दा हैं उनका जो मस्ता के वो नीचे है हिटलर उनके देश के नाम पे कलंक है जिसने करोडों लोगों को मरवाया तोकि इस सब्ता उसके हाथ में आ गई ये ठीक उस प्रिकार है कि कोई व्यक्ति अगर बहुत ज़्यादा अपड़ जाए लिख जाए और उसके पास कोई आधे सात्मा की सक्ति आ जाए कोई जज्मेंटल पावर आ जाए उसके अंदर और वो मूर हो और मूर्ख हो और पापी हो तो अनन्त अगर उसने कोई अच्छा काम भी किया है तो वो भी बिकार हो जाएगा लोग उसके अच्छे काम को मानेंगे नहीं और उसको भी सदा नीचे यानि कि उसको गालियों से नवाजेंगे उसकी हमें सब बेज़दी करेंगे और उसके कलंक मानेंगे जीवन भर उसका कलंद रहेगा इसलिए जो मुरक व्यक्ति होता है वो जो ग्यान प्राप करता है पूरे जीवन भर वो अनर्थी अनर्थ करेगा नुकसान ही नुकसान करेगा और कोई अच्छा काम भी अगर होगा तो वो भी खराब हो जाएगा ये मुर्खों के वारे में बहुत सटीक बात भगवान बुदने अब से 26 साल पहले बताई ऐसे मुर्ख आज भी पूरी दुनिया में बिखरे पड़े हैं आपको हर दो दरवाजे के बाद में कोई ना कोई मुर्ख का उधान मिल जाएगा किसी मौले में, किसी कालोनी में, किसी जिले में, किसी गली में, किसी दफ्तर में, किसी दुकान में, किसी मौल में, किसी स्टेट में, किसी राज्य में, किसी देश में, दुनिया में बिखरे पड़े हैं, धन्यवाद आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे, या link को कहीं भी share कर सकते है कहीं भी चला सकते है आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते है इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्हें की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ वितना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संगं सरेण गच्छाम। संगं सरनं गच्छाम। बूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। बूतियं पी बुद्धं सरनं गच्छाम। बूतियं पी धम्ममर सरनं गच्छाम। पुतियम पी नमंह सरनं गच्छामी, पूतियों पी सर्णों सर्लं गच्छामी, तैतियों पी बुद्धं सर्लं गच्छामी, ततियं पी धम्मंग सर्णं कच्छामी ततियं पी धम्मंग सर्णं कच्छामी ततियं पी संदं सर्णं कच्छामी ततियं पी संदं सर्णं कच्छामी साधू, साधू, साधू कामेस मिच चरविर्मनी सिखा पधिंग स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिखा पधिंग स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिखा पधिंग स्माधियामी कामेस मिच चरविर्मनी सिखा पधिंग स्माधियामी